हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही खास और बहुत ही इंटरेस्टिंग आटे से बना कस्टर्ड बर्फ़ी। इसके लिए ना तो आपको मावा चाहिए, ना क्रीम, ना मलाई, बिल्कुल घर के इंग्रेडिएंट से इतना टेस्टी और मुंह में घुल जाने वाला मिठाई शेयर करने जा रही हूँ फ्रेंड्स। बिल्कुल घर में रखे इंग्रेडिएंट्स से आप इतना टेस्टी मिठाई को आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। चैनल पर न्यू है तो ढेर सारा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखें, नहीं तो आप स्किप करते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या डालना है और क्या नहीं। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखें। तो उसके लिए देखिए आपको करना क्या है, एक से दो कप के करीब गेहूं का आटा लेना है। जो नॉर्मल घर का आटा है वही ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से छान कर यूज करेंगे। इसमें आपको चाशनी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल बहुत ही आसान तरीका है और फटाफट से आप कभी भी बना सकते हैं। इसे आपको अच्छे से छान कर लेना है क्योंकि इसमें कुछ इस तरह की चोकर होता है तो उसे हमें निकालना होता है। और ये लेंगे दो कप आटा, तो मैंने यहाँ पे दो कप आटा लिया है। आप चाहे तो एक कप गेहूं का आटा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस मेज़रमेंट का आपको पूरा ध्यान रखना है। अगर आप चोकर को नहीं निकालते हैं फ्रेंड्स, तो जब आप बर्फ़ी खाते हैं तो कुछ कुछ मोटा मोटा सा लगता है और खाने में मज़ा नहीं आता है। इसीलिए आप जब भी बर्फ़ी बनाएं तो आटे को अच्छे से छान लें, उसके बाद आप बर्फ़ी को बनाएं। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, आटे को मैंने अच्छे से छान कर ले लिया है और आप देख सकते हैं आटा एकदम पाउडर की तरह फाइन तैयार हुआ है। अब यहाँ देखिए मैंने बर्फ़ी को सेट करने के लिए एक डब्बा लिया है। इस डब्बे में मेरे घर में सोन पापड़ी आया था तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें बर्फ़ी जमाया जाए। अब इसमें एक चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। आप चाहे तो इसमें बटर पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन जब आप ऑयल डालते हैं तो ऐसे आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके पास इस तरह के डब्बा नहीं है तो आप थाली में भी बर्फ़ी को जमाया जा सकता है। तो हमारा डब्बा हो गया है तैयार। तो अब चलिए आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। अब यहाँ देखिए गैस पर मैंने चढ़ाया है कढ़ाई। गैस का फ्लेम यहाँ लो टू मीडियम रखेंगे और इसमें आटे को डाल देंगे। आटे को चलाते हुए हल्का रोस्ट करेंगे। लो फ्लेम पर बढ़िया से आटे को ऐसा भूनेंगे कि इसमें सौंधी सी खुशबू आने लगे और आटे का कच्चापन पूरा निकल जाए। तो आप इसे चार से पाँच मिनट के लिए चलाते हुए इस तरह से आटे को रोस्ट कर लीजिए। मैं बिल्कुल धीमी आंच पे रोस्ट कर रही हूँ। अगर आप मीडियम फ्लेम पर आटे को रोस्ट करेंगे तो मुश्किल से दो से तीन मिनट लगेंगे रोस्ट होने में। बस ध्यान रहे, हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इसका जो कच्चापन है वो हम दूर करेंगे। बस ध्यान रखिएगा कि इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। अगर आप सोच रहे हैं कि इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे तो एकदम इवनली इसका कलर आ जाएगा, तो ऐसा नहीं है, बस आपको आटे को लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है।
और ये देखिए, आटा जो है पूरी तरह रोस्ट हो चुकी है। अब यहाँ गैस को बंद कर देंगे और फटाफट से किसी बर्तन में रोस्ट किए हुए आटे को ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसी कढ़ाई में आटे को रखना नहीं है, नहीं तो जल सकता है। अब इसे हम कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। अब यहाँ देखिए, आपको लेना है एक मिक्सी जार और यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप मिश्री। मैं चीनी की जगह मिश्री का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चीनी कम खाना पसंद करते हैं या चीनी को अवॉइड कर रहे हैं तो आप मिश्री का यूज़ कर सकते हैं, जिसे रॉक शुगर या Candy suger भी कहा जाता है। अब इसमें लीड लगाकर एकदम फाइन पाउडर पीस लेंगे। और ये देखिए, Candy suger का जो पाउडर है वो अच्छे से तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं एकदम फाइन पाउडर तैयार हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे तीन से चार इलायची के दाने। मैं इलायची को मिश्री में डालना भूल गई थी, इसीलिए मैं ऊपर से डाल रही हूँ। इलायची का फ्लेवर बर्फ़ी में बहुत ही टेस्टी आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसको भी लीड लगाकर बढ़िया से पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मिश्री के साथ इलायची भी अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। अब इस पाउडर को plate में निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इस पाउडर को छान करके ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसे दो बार डबल फाइन पाउडर किया है, इसीलिए मैंने इसे छान कर नहीं लिया है, क्योंकि ऑलरेडी ये फाइन पाउडर किया हुआ है। अब इसमें हम ऐड करेंगे चार से पाँच चम्मच के करीब Custard powder. ये Custard powder मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स कि Custard powder की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा, तो ये रेसिपी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप चीनी के साथ Custard powder को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको चीनी खाना पसंद है फ्रेंड्स तो आप चीनी को पीस करके ले सकते हैं। आप में से किसी को मीठा खाना बहुत ही पसंद होगा तो आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए, Candy suger के साथ Custard powder भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसको साइड में रखते हैं और चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो इसके लिए गैस पर एक पैन या कढ़ाई चढ़ा लीजिए और इसमें हम ऐड करेंगे एक कप Desi Ghee. इसमें चाशनी वगैरह का यूज़ नहीं करने वाले हैं, न मावा न क्रीम न मलाई, ऐसा किसी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे। तो मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब घी लिया है। Desi Ghee से बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। अब हम क्या करेंगे, हमने जो Custard powder और मिश्री को पीस करके मिलाया था वो हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। शामिल करने के बाद हम इसे फ़ौरन से ऐसे चलाएंगे। लो मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट तक इसी तरह से पकाएंगे ताकि Custard powder और चीनी जो है अच्छे से पक जाए। हम मावा क्रीम मलाई को यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसीलिए चीनी और Custard powder को दो मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे। अगर आप चाहें तो मावा या क्रीम का भी यूज कर सकते हैं इसमें। अब यहाँ देखिए दो से तीन मिनट पकाते हुए हो गया है और ये हमारा जो मिश्री और Custard powder है वो भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने आटे को रोस्ट करके रखा है। धीरे धीरे इसमें ऐड करते हुए आटे को मिलाते जाएंगे। इस टाइम जब आप आटे को मिलाएं तो आप गैस को बंद कर दीजिए, क्योंकि हमारा आटा जो है ऑलरेडी रोस्टेड है और जो हमारी चीनी है वो भी घी के साथ Custard powder भी अच्छे से पक चुकी है।
इसीलिए आपको गैस को ऑन रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप गैस को ऑन रखेंगे इस स्टेज पे और आप आटे को मिलाते रहेंगे तो इसका जो कलर है बहुत ही ज़्यादा चेंज हो जाएगा। और इसे अच्छे से मिला लीजिए। दूर से देखने में आपको लग रही होगी कि बेसन की बर्फ़ी है, पर ये आटे की बर्फ़ी बन रही है। धीरे धीरे इसमें आटे डालते हुए आराम आराम से मिलाते जाएँगे। और जब आप आटे को मिलाते जाए और हो सके तो आपने ध्यान नहीं दिया हो, तले के नीचे जलने लगे, इसीलिए आप गैस को बंद करके धीरे धीरे आटे को मिक्स करते जाए। और मैंने बाकी के आटे भी डाल दिया है, उसे भी हम अच्छे तरीके से मिलाते हुए मिक्स करेंगे। अगर आपको लगता है कि मिक्सर बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें एक से दो चम्मच घी ऐड कर लीजिएगा। Custard powder मिलाने से इसका जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो गया है, एकदम बेसन जैसा लग रहा है। खाने में एकदम बहुत ही ज़्यादा यम्मी और बिल्कुल आपको लगेगा कि बेसन की बर्फ़ी खा रहे हैं। कस्टर्ड फ्लेवर का रेसिपी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। कस्टर्ड फ्लेवर का मैंने केक भी बनाया है, चाहे तो आप देख सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, चाहे तो आप देख सकते हैं। अगर आप Facebook या इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं फ्रेंड्स तो मुझे फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, चाहे तो आप चेकआउट कर सकते हैं। वैसे कस्टर्ड की रेसिपी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, एकदम न्यू रेसिपी है। तो ये देखिए, मैंने इसे चला चला कर ठंडा कर लिया है और अच्छे से मिक्स भी हो गया है और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब क्या करना है, जो हमने मोल्ड तैयार किया है, ये सारा मिक्सर इसमें डाल देना है। आप किसी भी बर्तन में बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आपको कोई मोल्ड या डब्बा चाहिए। तो आप इसे अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए ताकि बर्फ़ी जो है अच्छे से सेट हो जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, बिना चाशनी के इतना ज़्यादा यमी कस्टर्ड बर्फ़ी अच्छे से सेट हो गई है। अब चलिए इसे बर्फ़ी के शेप में कट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख सकते हैं, एकदम ठंडा ठंडा बर्फ़ी खाते ही रह जाएँगे। तो मैं इसे बर्फ़ी के शेप में कट कर रही हूँ, आप चाहे तो अपने चॉइस के हिसाब से कट कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा शानदार बर्फ़ी तैयार हुआ है, कोई कह नहीं सकता है कि आपने इसे आटे से बनाया है। तो मैंने इसे थोड़े से पिस्ता बादाम से डेकोरेट कर दिया है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, बिल्कुल तैयार है हमारे आटे की ज़बरदस्त टेस्टी कस्टर्ड बर्फ़ी। जब आप खाएँगे ना, खाते ही रह जाएँगे, इतना ज़्यादा टेस्टी और शानदार बनी है। तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट बनेगी, इतना ज़्यादा पसंद आएगी कि आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। आटे से बनी मिठाई आपने कभी नहीं खाई होगी तो एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। और ये देखिए इसका टेक्सचर एकदम सुपर्ब, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली हमारी कस्टर्ड बर्फ़ी बनी है। ज़रूर ज़रूर से ट्राई करिए फ्रेंड्स, और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइए कि कस्टर्ड बर्फ़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी। और मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि Custard powder की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं या नहीं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ ढेर सारा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। और ये रेसिपी अपनी फ्रेंड्स फैमिली में भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं एक ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ।